या घर में रहकर बीना जिम जाए, बीना कोई special diet chart follow किये weight loss हो सकता है या family के साथ रहते हुए आप अपने लिए कुछ special diets बना सकते हैं जो आपको weight loss में help करेंगी weight क्यों stuck हो जाता है एक time के बाद और एक बार गया हुआ weight क्यों वापिस से आ जाता है इन सभी questions के बारे में हम आज बात करेंगे और मुझे जो कुछ common comments आते हैं उन्ही सब comments के मैं आपको इस वीडियो में answer दूँगी क्योंकि मेरी weight loss journey में मैंने इन सब problems का सामना किया है और इनी सब problems से लड़के मैंने अपना 12 kg weight lose किया है तो नमस्ते मैं क्रितिका स्वागत करती हूँ आपका अपने इस वीडियो में मैं आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्त होंगे और खुश होंगे तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि family के साथ रहकर आप कैसे weight loss कर सकते हैं मुझे ये comment आया था कि family के साथ रहते हुए family का इतना सारा काम करने के बाद आप अपने weight loss के लिए बहुत जादा समय नहीं निकाल पाते हैं तो ये सब के साथ होता है मैं भी family के साथ रहती हूँ पर मैं आपको यह assure करती हूँ कि आप family के साथ रहकर भी weight loss कर सकते हैं देखिए जैसे कि आपको मैंने अपने पहले वीडियो में भी बता रखा है कि diet का बहुत बड़ा role है आपकी weight loss journey में diet जो है वो 70% role play करती है बाकि 30% role जो है आपकी walk, आपकी physical activity play करती है तो आपको ऐसे ही options डूंदने हैं अपनी diet के लिए जो easy हूँ जो आप अपनी family को भी खिला सकें आप क्यों अपनी life को मुश्किल कर रहे हैं आप क्यों अपनी लिए कुछ अलग से खाना बना रहे हैं और अपनी family के लिए कुछ अलग से खाना बना रहे हैं इस तरह से अगर आप करते हैं तो आप जल्दी ही फ्रस्टेट हो जाएंगे तो आपको वही सब खाना है जो आप अपनी फैमिली को खिला रहे हैं और वो सब खाकर के भी आप वेट लॉस कर सकते हैं मैं मानती हूँ कि सब की बिल चॉइस सेम नहीं होती है अगर मुझे रागी का चिला पसंद है, मुझे ओर्स पसंद है तो हो सकता है आपको ना पसंद हो तो इसलिए मैं आपको अलग-अलग ऑप्शन्स देती हूँ मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको कुछ खाने के ऑप्शन्स दिये हैं मैं नहीं कह रही कि उन सारे ओप्शन्स को आप यूज करें वही सब खा करके आप पतले हो सकते हैं लेकिन मेरे उन ओप्शन्स के देने का मतलब ये है कि उसमें से अगर आपको एक भी डिश पसंद आती है अगर आपको दो भी डिश पसंद आती हैं जो कि आपके लिए pocket friendly हैं, जो कि आपके लिए easy है, तो आप उनको use कर सकते हैं, इसी तरह से अगर पर आपने आने वाले वीडियो में आपको 15 meals option देती हूँ, तो आपको उन में से 6 या 7 options choose करने हैं, जो आप भी खा सकें और अपनी family को भी खिला सकें, देखिए कितना easy है, wisely से मेरा मतलब है कि वो आपकी pocket पे भी ना भारी पड़े, आपको बनाने में भी easy हूँ, और खाने में भी tasty हूँ, और अपनी family को भी आप उसे खिला सकें, जैसे कि अगर हम सबजियों की बात करें, तो पालग की सबजी हो गई, पनीर की सबजी हो गई, राजमा हो गई, छ healthy खा रही हैं, लेकिन आप portion control नहीं कर रही हैं, तो आपका weight loss होना थोड़ा मुश्किल है, क्यूंकि healthy खाने में भी calories होती हैं, और अगर आप बहुत जादा intake करते हैं, बेसन की चिले का, या रागी की रोटी का, या जवार की रोटी का, तो ultimately वो भी आपका weight gain ही करेगी, तो आप 4 रोटी खाते हैं, तो उसे 2 कर दीजिए, इस तरह से अगर आप शुरू करेंगे, तो आपको मुश्किल भी नहीं लगेगा, और आप long term तक भी sustain कर पाएंगे, क्यूंकि हम पूरी life उबली हुई दाल खाकर के नहीं जी सकते, हम पूरी life salad पे नहीं जी सकते, जैसे कि म बहुत जादा quantity में खाते हैं, तो healthy चीज़ें भी unhealthy हो जाती हैं, और आपका weight gain ही करती हैं, इसलिए सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रगनी हैं, वो है meals की choices, आपको बहुत ही easy 6-7 meals option अपने लिए choose करने हैं, और कोशिच करें कि वो आपकी family के लिए भी suitable हो, जिसे कि आप के time की बचत हो, और आप frustrated ना हो जाएं, अलग-अलग सा खाना बना बना कर, दूसरा आपको portion control करना है, भले ही आप healthy खा रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप quantity नहीं control कर रहे हैं, तो वो ultimately आपका weight gain ही करेगी, और तीसरा आपको अपने लिए वो option choose करने हैं, जो आपकी body को suit करें, जैसे कि केला और दूद का combination सब की body को suit नहीं करता, बहुत सारी जगा पे ये कहा जाता है, कि ये option body के लिए सही नहीं है, लेकिन ये भी कहा जाता है, कि ये दूद और केला एक साथ में खा सकते हैं, तो ऐसा क्यूं है, क्योंकि हर एक की body इसके प्रती अलग से react करती ह जैसे कि कि इसी की body के लिए ये थोड़ा जादा है भी हो जाता है, और कोई-कोई person इसको अच्छे से पचा भी लेता है, इसलिए अगर ये आपकी body को suit नहीं करता है, तो आप इसे avoid कीजिए, और केला अलग ही खा लीजिए, और दूद को अलग से पी लीजिए, तो मेरे ब खाने में अलग-अलग चीज़े पसंद होती है, तो आप वही खाईए जो आपको पसंद है, चलिए जी, तो आगे बात करते हैं, कि उन दिनों का क्या, जब आप किसी function में गए हैं, किसी party में गए हैं, या घर पे ही आपके बच्चे का birthday है, या फिर कोई engagement का function है, तो आप क करेंगे, देखिए, यह बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, हमें अपनी जिंदगी को सजा नहीं बना लेना है, वेट लॉस एक lifetime process है, आप lifetime त्याग नहीं कर सकते हैं, अगर आप 30 में से 28 दिन भी healthy खा रहे हैं, घर का खाना खा रहे हैं, जंक अवाइड कर रहे हैं, तो बाकी तो एक kilo बढ़ गया, नहीं, आपको demotivate नहीं होना है, आपको वापिस से दुबारा से अपनी weight loss journey को start करना है, दुबारा से आपको healthy खाना खाना शुरू करना है, अगर आप ऐसा करते हैं, तो जो भी आपने दो दिन का जंक खा रखा होगा, वो एक या दो दिन में ही आप उपना 4-5 kilo version और बढ़ा देंगे, और उसे कम करने में और जादा मेहनत हो जाएगी, इसलिए demotivator नहीं होना है, function को enjoy कीजिए, शादी को enjoy कीजिए, बर्दे पार्टी को enjoy कीजिए, और उसके बाद फिर से अपनी weight loss journey को start कीजिए, फिर से healthy healthy खाना बनाईए, फिर से अपनी फेवरेट फूड कुछ गुलगपा खाकर के आते हैं, बर्गर खाकर के आते हैं, और आपको guilt फील होता है, तो comment section में मुझे बताईए कि आप क्या खाकर के आए हैं, इससे आपका guilt जो है, वो थोड़ा कम हो जाएगा, मैं आपको motivate करूँगी, कि कोई बात नहीं, अगर हलका हो जाता है, और आप बहुत ही अच्छा फील करते हैं, इसलिए मुझे comment section में आकर आप बताएंगे, कि आपने क्या unhealthy खाया है, और बता कर क्या भूल जाएंगे, और अगले दिन से अपनी normal life, अपनी normal healthy routine फिर से start करेंगे, तो अगला बहुत common question जो है, वो है weight stuck हो जाने क ये problem मैंने भी face की है, तो मैं समझ सकती हूँ, ये weight stuck हो जाता है, ये एक normal बात है, मैंने भी जब अपना weight loss journey start किया था, तो starting में मेरा भी 5-6 kilo अराम से easily junk छोड़के, walk करके ही कम हो गया था, लेकिन बाद में उसी weight को आपको कम करने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती ह तो ये बिल्कुल normal है, आपको इससे demotivate नहीं होना है, और आपको बिल्कुल अपनी weight loss journey में लगे रहना है, और इसका common कारण ये है, कि static में तो कुछ water weight होता है हमारी body में, जोकि असानी से कम हो जाता है, लेकिन बाद में जब हमारी body fat को burn करने लगती है, तो उसमें थोड इतना calorie का intake कर रहे हैं एक दिन में, उटना burn नहीं कर पा रहे हैं, जिसके वज़ा से आपका weight जो है, वो stuck हो गया है, इसलिए कोशिश कीजिए, कि आप जितनी calories का intake कर रहे हैं, उतनी ही calories आप burn करें, अगर आप उससे थोड़ी जादा calories burn करेंगे, तभी आपका weight loss होगा, वर 2kg weight loss हो गया है, तो उसकी खुशी मनाईए, क्योंकि आपने 2kg weight loss कर लिया है, उसका क्या, अगर आपका weight उतने पे ही रह जाता, या 2kg बढ़ जाता, तो हमें हमेशा अपने 500g weight कम होने को भी enjoy करना है, खुश रहना है, क्योंकि आप एक महीने में 2kg weight loss करते हैं, तो भी आप 4 महीने में 8kg weight loss कर लेंगे, और सच मानिए, एक महीने में 4kg weight loss तो बहुत easily possible है, इसलिए अगर आप एक महीने में 4kg weight loss करते हैं, तो भी आप 4 महीने में 12kg weight loss कर सकते हैं, तो मेरा हमेशा से यही suggestion दहता है, कि एक दम से drastic weight loss मत करें, आराम से धीरे-धीरे weight loss करें, ताकि वो वापिस ना आए, क्योंकि अगला सवाल इसी से related है, और मुझे comment section में भी बहुत जादा पूछा जाता है, कि एक बार तो आपने 25kg weight loss कर लिया, लेकिन 12kg वापिस से आ गया, तो इस पर क्या किया जाए, इसका main कारण यह है, कि आपने बिल्कुल drastic diet follow करके weight loss कर लिया, लेकिन आप हमेशा वो diet तो नहीं follow कर सकते हैं, आप हमेशा liquid diet पे तो नहीं रह सकते, इसलिए मैं हमेशा आपने वीडियो में suggest करती हूँ, कि घर का खाना खाके ही अपना weight loss कीजिए, ऐसा खाना खाईए, जो आप पूरी life follow कर सके, इसकी वजह से क्या होगा, कि आपका weight जो है, वो वापीस से gain होने लगता है, इसलिए मैं ये suggest करती हूँ, कि वही खाकर के अपना weight loss कीजिए, जो आप पूरी life खा सके, जैसे कि अगर आप रागी का आटा या जवार का आटा अपनी lifetime में नहीं खा सकते हैं, तो गेहू की रोटी खाकर ही अपना weight loss कीजिए, कैसे, अगर देली अपनी दिन चर्या में, फिजिकल एक्टिविटी को भढ़ा दीजिए, और portion कंट्रोल कीजिए, लीफ्री वेजिटेबल जादा खाये, डाल को कंजूम कीजिए, पानी का जादा यूज कीजिए, ये सब छोटी-छोटी habits को change करके, आप अपना weight loss कर सकते हैं, आपको बहुत अलग से अपने लिए कुछ बनाने की जरुवत नहीं है, तो चलिए, आगे बात कर लेते हैं, intermittent fasting के बारे में, तो जी हाँ, intermittent fasting आपके weight loss में बहुत जादा हेल्प करता है, अगर आप intermittent fasting करते हो, तो आपकी बाड़ी जो है, वो बहुत अच्छी से response करेगी, और weight loss जो अपने eating window में complete करना है, और fasting window में आपको भूखे रहना है, आप पानी पी सकते हैं, या फिर आप नारियल पानी भी पी सकते हैं, इसके अलावा आपको कुछ भी खाना नहीं खाना है, solid food नहीं खाना है, तो intermittent fasting different different तरीके से होती है, जो most popular intermittent fasting का time है, वो है 16 into 8, इसमें क्या होत तो ये आपको weight loss में जरूर से help करेगी, लेकिन 16 into 8 की intermittent fasting बहुत ही मुश्किल हो जाती है, सब लोग नहीं follow करते हैं, क्योंकि family के साथ रहते हुए, या job के वज़ा से, या पढ़ाई की वज़ा से, 16 into 8 की जो window है, वो सब के लिए possible नहीं होती है, इसमें आपको 12 into 12 की window भी follow क इसमें आपको 12 घंटे खाना होता है, और 12 घंटे आपको भूखे रहना होता है, और यह बहुत सादा मुश्किल भी नहीं है, अगर आप अपना खाना रात को 7 वज़े से पहले खा लेते हैं, तो आपको अगले दिन 7 वज़े तक बिल्कुल भूखे रहना है, तो जिस मैं इसे अलग से भी कवर करने की जरूर से कोशिश करूँगी, तो अगला कोश्चन होता है, किटो डाइट का, लो काप डाइट का, तो यह सब डाइट्स जो अलग अलग सी डाइट्स हैं, यह वेट लॉस में हेल्प करती हैं या नहीं करती हैं, देखिए यहाँ पे मेरा स चोड़ेंगे, वैसे ही आपका वेट जो है वापिस भी आने लगेगा, इसलिए मैं हमेशा सजेस्ट करती हूँ, कि बैलेंस डाइट ले, जिसमें प्रोटीन की मातरा भी हो, जिसमें काब भी हो, जिसमें विटामिन्स भी हो, इसके क्या होगा, कि यह आप लॉंग टम तक स आपका वेट जो है वो वापिस भी नहीं आएगा, नेक्स्ट जो बहुत कॉमन कोश्चन है वो है, एक्सरसाइस और योगा पे, तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहती हूँ, कि अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं, अगर आपने अपनी वेट लॉस जन्नी स्टार्ट ह से होती है, तो आप एक घंटे की वॉक से ही स्टार्ट कीजिए, एकदम से अगर आप ड्रास्टिक योगा करने लगते हैं, या आप एक्सरसाइस करने लगते हैं, तो आपकी बॉड़ी जो है, वो रियाक्त करेगी, एकदम से पेइन शुरू हो जाएगा, और आप डिसकॉ लेकिन मैं अपने आने वाले वीडियो में आपके लिए अच्छी सी एक्सरसाइस और बिल्कुल बिगनर योगा ओप्शन भी लेके आऊंगी, जिने आप फॉलो करके अपना वेट लॉस कर पाएंगे, और एक कॉमन कोश्चन है बैली फैट से रिलेटेड, कि आप अपना बेट तो कम कर लेते हो, लेकिन बैली फैट नहीं जाता, तो देखिए ये भी परसन टू परसन वेरी करता है, किसी का बैली फैट से वाक करने से ही चला जाता है, पर किसी किसी को अपने बैली फैट पर काम करने के लिए योगा करना परता है, या एक्सरसाइस की मदद लेन अब बात करते हैं stress eating के बारे में। बहुत बाता सा recommend में ऐसे आते हैं कि आप stress में जादा खालेते हैं आप emotional eating कर लेते हैं मैं मागती होंगी ये common topic है क्यूंकि मैं भी stressed होती थी तो मैं भी बहुत जादा खालेती थी तो ये इसके काम किया और कैसे आप अपने stress को control कर सकते हैं और अपनी emotional eating, over eating को control कर सकते हैं उसके लिए मैंने एक dedicated video already चैनल पे डाल रखा है तो आप उसको जा कर देखिए आपको वो ज़रूर से help करेगा आपका stress reduce करने में और emotional eating कम करने में तो last में मैं आपसे यही कहना चाती हूँ कि कोई special diet नहीं है weight loss की कोई special formula नहीं है weight loss का आप वही खाईए जो आपको पसंद है जो आप अपनी पूरी family को खिला सकते हैं वही सब खा करके आप अपना weight loss कर सकते हैं कोई भी अलग से customized diet plan की पैसा खर्च करने की आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है बस आपको कुछ आदतों पे सुधार करना है जैसे कि portion control करना है जैसे कि daily की walk करनी है और आपको junk food नहीं खाना है आपको proper पानी का intake करना है इसके अलावा आपको बिल्कुल deep fry, oily food, chips, samosa, burger, pizza ये नहीं खाना है तो ये सब छोड़ी-छोड़ी habits को follow करके आप अपना weight loss बिल्कुल family के साथ रह कर ही, घर में रह कर ही कर सकते हैं देखिए आपकी family आपको एक घंटा walk करने से तो नहीं रोकेगी ये तो आपको खुद ही करना पड़ेगा खुद ही आपको उठकर अपने लिए एक घंटा निकाल करके अपनी walk करनी पड़ेगी चाहे आप आंगर में करें, चाहे आप छत पे करें, चाहे आप घर के पास ही किसी पार्क में जाके करें आपको डेली एक घंटा की वाग करनी है और portion control भी आपको खुदी करना पड़ेगा कोई आपको जबर्दस्ती तो नहीं खिलाएगा कि चार रोटी और खालो अगर आप उनको कहेंगे कि ये मेरी health के लिए नहीं ठीक है और मैं दो ही रोटी खाऊंगी तो आपको कोई जबर्दस्ती नहीं खिलाने वाला है इसलिए ये mind game है अगर आपने अपने दिमाग को समझा लिया कि आपको weight loss करना है तो कोई नहीं है इस दुनिया में जो आपको रोग सके और अगर आप बहाने डूंटे ही रहेंगे कि मेरी family joint family है या मैं अपने लिए special diet कैसे बनाऊँ या मैं कैसे अपने लिए घंटे की walk का time निकालू तो ये weight loss आपसे कोई भी नहीं करवा सकता तो आप खुद ही है जो आपके weight loss के लिए responsible है आप खुद ही है जो आपके weight gain के लिए responsible है अपना blame किसी और पे डालना बंद कीजिए और आज से अभी से start कीजिए अगर आपको नहीं समझा रहा है कि कैसे start करना है तो मैंने चैनल पे already video upload कर रखा है कि start कैसे करें उसमें मैंने simple 3 steps को follow करने के लिए कहा है तो आप start कर सकते हैं उन 3 steps को follow करना start कीजिए और अपनी weight loss journey को जल्दी से शुरू कर दीजिए तो इनी सब topic के साथ हम आज का video खतम करते हैं मैं आशे करती हूँ कि आपको video पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please video को like करें comment section में भी जरूर से बताइएगा और अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe कर लीजिए ताकि मैं भी full motivated रहूँ आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे videos बनाने के लिए और अभी तक आपने जितना प्यार दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आगे भी अपना प्यार दे दे रहिएगा Thank you